Hello friends and dear students, today we will discuss Allylic Rearrangement. Uh, सबसे पहले हमको ये समझना होगा कि एलाइलिक ग्रुप कौन से ग्रुप होते हैं। uh, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये और बहुत ही सिंप्लीफाइड करके इसकी सभी टर्मिनोलॉजीज़ को मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से बताने की कोशिश की है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और आप इसके एक्सपर्ट हो जाएंगे। तो Allylic Rearrangement जो है वो एक एलाइलिक ग्रुप के द्वारा होती है। आप समझें एलाइलिक ग्रुप कौन से ग्रुप होते हैं। एलाइलिक ग्रुप का अगर स्ट्रक्चरल फॉर्मूला आप देखिए तो कुछ इस तरीके के कोई भी ग्रुप जहाँ पर दो कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड आपको मिले, यानी कि एल्कीन बॉन्ड हो, और एल्कीन के जस्ट बगल में फिर एक मिथाइलिन ब्रिज हो, जिस मिथाइलिन ब्रिज मतलब एक आपका कार्बन है और उसके साथ कोई भी ग्रुप लगे हुए हैं। इस हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दीजिए, इस आर को आप आर में कोई भी ग्रुप लगा सकते हैं। इस तरीके का कोई अगर स्ट्रक्चरल फार्मूला आपको मिलता है तो उसी को हम क्या कहेंगे, एलाइलिक ग्रुप। यानी कि C carbon carbon double bond, उसके बाद फिर एक कार्बन एंड then उसके बाद फिर कुछ भी, ठीक है। तो इस तरीके का कोई ग्रुप हो तो उसी को एलाइलिक ग्रुप कहते हैं। अगर हम सिंपली ये कहना चाहें तो हम इस तरीके से भी कह सकते हैं, एलाइलिक पोजीशन वो पोजीशन होती है जो कि नेक्स्ट टू एक डबल बॉन्ड होती है, यानी कार्बन और कार्बन के बीच के डबल बॉन्ड और डबल बॉन्ड के जस्ट बगल वाला कार्बन जो है that is known as allylic carbon. अगर हम इसको और सिंप्लीफाई करें तो हम कुछ इस तरीके से देख सकते हैं कि जो कार्बन और कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होता है उस इस तरीके के ग्रुप को हम विनाइल भी कहते हैं, ठीक है। और जो कार्बन दोनों दोनों कार्बन जो कि डबल बॉन्ड बना रहे होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, विनाइल कार्बन कहते हैं, ठीक है। जो पाई बॉन्ड बनाने वाले दोनों कार्बन से उनको हम क्या कहेंगे, विनाइल कार्बन। और इन विनाइल कार्बन पे जो हाइड्रोजन्स लगे होते हैं इन हाइड्रोजन्स को हम क्या कहते हैं, विनाइल हाइड्रोजन। अब इस विनाइल ग्रुप यानी कार्बन और कार्बन के बीच की डबल बॉन्ड यानी कि एल्कीन ग्रुप भी आप बोल सकते हैं। इसके जस्ट बगल, इसके बहुत सारे नाम हैं, इसको आप एल्कीन बोल सकते हैं, आप इसको विनाइल बोल सकते हैं, इसको आप एक तरीके से कहें डबल बॉन्ड बोल सकते हैं, पाई बॉन्ड बोल सकते हैं और ओलिफिक बॉन्ड भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसके जस्ट बगल वाला जो कार्बन है that carbon is known as allylic carbon. और इस कार्बन के ऊपर अगर कोई हाइड्रोजन लगा तो उसको हम क्या कहेंगे, एलाइलिक हाइड्रोजन। और इस हाइड्रोजन को भी हम क्या कर सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं with the help of OH group आप लगा सकते हो, आप Cl लगा सकते हो, आप Br लगा सकते हो, कोई भी ग्रुप यहाँ पर लगा सकते हैं। और यहाँ पे आर या सी एस थ्री या इसके भी बड़े ग्रुप कोई भी लगे हो सकते हैं, ठीक है। तो जो कार्बन कार्बन के बीच के, के डबल बॉन्ड वाले कार्बन है उनको कहेंगे विनाइल ग्रुप, और इस विनाइल ग्रुप के जस्ट बगल वाला carbon known as allylic carbon. और इस तरीके का अगर कोई आपको पूरा ग्रुप मिलता है तो उसी को हम क्या कहते हैं, एलाइलिक ग्रुप। आइए अब बात करते हैं कि इसको हम और सिंप्लीफाई तरीके से तीसरी डेफिनेशन जो है ये हम कह सकते हैं कि मिथाइलिन ब्रिज, ब्रिज से जो ए, कोई भी ऐसा ग्रुप जहाँ पे मिथाइलिन ब्रिज हो लाइक this, और वो अटैच हो किसी किससे, विनाइल ग्रुप से, जैसे कि इसके साथ यहाँ पर अटैच है, ठीक है। इस तरीके के ग्रुप को ही हम क्या कहेंगे, एलाइलिक ग्रुप। अब ये एलाइलिक ग्रुप के कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं। जैसे मैंने अभी कहा कि आप चाहें तो हाइड्रोजन को रिप्लेस कर सकते हैं, जैसे कि मैंने एक example लिया एलाइल, Allylic alcohol का। यहाँ पे आप देख रहे हो कि कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड और उसके जस्ट बगल पे जो कार्बन है उसके ऊपर OH group, that is allylic alcohol. और एलाइलिक ब्रोमाइड का example ले लिया हमने, फिर से वही चीज़ है, और इस सी एच टू के साथ जो क्या है बी आर है। आप चाहे तो यहाँ पर और भी बॉन्ड्स लगा सकते हैं विद this hydrogen को रिप्लेस करके कुछ और भी लगा सकते हैं। तो ये हो गया एलाइलिक ब्रोमाइड। अब Allylic Rearrangement, जैसा कि हमको पता है, मैंने पिछले वीडियो में भी डिस्कस किया था जो आपके एल्कीन ग्रुप्स होते हैं उनके बारे में। तो ये जो डबल बॉन्ड है यहाँ पर और इसके बगल में जस्ट ऐसा सिंगल बॉन्ड और फिर कोई ऐसे ग्रुप लगे हुए हैं जो कि एक तरीके के न्यूक्लियोफिलिक ग्रुप्स होते हैं। तो इन सब के साथ अगर इन इन कंपाउंड्स के अंदर अगर आप कोई भी एसिड या बेस कैटलाइज्ड कोई रिएक्शन कराने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर डबल बॉन्ड का माइग्रेशन होता है। माइग्रेशन मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाना, ठीक है। डबल बॉन्ड का माइग्रेशन होता है मतलब पाई इलेक्ट्रॉन्स का माइग्रेशन होता है, जिसकी वजह से नए नए मॉलिक्यूल्स जो हैं वो बनते हैं या मिक्सचर ऑफ मॉलिक्यूल्स बनते हैं जब इस तरीके की रिएक्शंस करते हैं। और इसका जो मेन कारण है वो जस्ट और जस्ट की जो इंटरमीडिएट बन रहा है, बीच में जो इंटरमीडिएट बन रहा है वो Allylic कार्बोकैटायंस की वजह से बन रहा होता है। अब समझते हैं Allylic कार्बोकैटायंस क्या होते हैं। Allylic कार्बोकैटायंस एक कार्बोकैटायन है, कार्बोकैटायन मतलब कि कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, सिंपल सी चीज़। कार्बोकैटायन एक विनाइल ग्रुप का कार्बोकैटायन जिसको हम क्या कहेंगे, Allylic कार्बोकैटायन। जैसे कि विनाइल ग्रुप मैंने पहले बताया कि कार्बन और कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड और उसके जस्ट बगल पे जो हमारा कार्बन लगा था, जो एलाइलिक कार्बन था, उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि यहाँ पे एक बॉन्ड की क्या हो रही है, कमी हो रही है, जिसकी वजह से इसके ऊपर क्या आ रहा है, पॉजिटिव चार्ज आ रहा है। इसी को हम क्या कहेंगे, Allylic कार्बोकैटायन। अब Allylic कार्बोकैटायन के अगर आप स्ट्रक्चर को ध्यान से देखिए तो मैंने जैसे कहा कि रेजोनेंस वहाँ हो सकती है जहाँ पर पी ऑर्बिटल्स हों और इस पे देखिए यहाँ पे चार्ज है, तो यहाँ के भी, भी पी ऑर्बिटल, तो ये जो पी ऑर्बिटल्स हैं ये तीनों एक साथ हैं। इस तीनों एक साथ के होने की वजह से ये तीनों पी ऑर्बिटल्स क्या हो सकते हैं, आपस में इस तरीके से बॉन्ड बना सकते हैं। इस तरीके से ये क्या हो सकता है, यहाँ पे एक लार्जर मॉलिकुलर ऑर्बिटल का फॉर्मेशन कर रहे होते हैं। इस लार्जर मॉलिकुलर ऑर्बिटल के फॉर्मेशन की वजह से जो इलेक्ट्रॉन है यहाँ पर, ये पाई इलेक्ट्रॉन जो हैं ये ट्रांसफ़र हो सकते हैं तीनों कार्बन के ऊपर। और अगर ऐसा होता है तो क्या होगा कि ये जो आपका Allylic कार्बोकैटायन है it is resonance stabilise, ठीक है। यहाँ पर रेजोनेंस पाया जाएगा, एक से ज़्यादा स्ट्रक्चर होंगे, एक से ज़्यादा स्ट्रक्चर होंगे तो वो क्या होगा, स्टेबल होगा। आइए इसको हम लोग करके देखते हैं। यहाँ पे जैसे कि मान लिया कि कोई भी हाइड्रोजन लगे हुए हैं, ठीक है, और ये डबल बॉन्ड है, ये यहाँ पर हमारा फिर से हाइड्रोजन है और इस कार्बन के ऊपर हमने क्या लगा रखा है, पॉजिटिव चार्ज। अब इस तरीके का कोई भी अगर ग्रुप हो तो ये जो आप देख रहे हो पॉजिटिव चार्ज, अब इस सभी कार्बन बराबर हो गए एक दूसरे के, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके का मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का फॉर्मेशन हो रहा है। तो ये डबल बॉन्ड अगर शिफ्ट आप यहाँ पे कर देंगे तो पॉजिटिव चार्ज कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, इस कार्बन के ऊपर, ठीक है। तो ये दोनों एक दूसरे के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बन जाएंगे, यानी कि यहाँ पर हाइड्रोजन्स, इसके ऊपर आप क्या आ गया पॉजिटिव चार्ज, इस कार्बन और इस कार्बन के बीच में क्या बन गया डबल बॉन्ड, और यहाँ पे हाइड्रोजन था और यहाँ पे भी दो हाइड्रोजन्स थे, अगर थे पहले हाइड्रोजन या कोई भी ग्रुप हो तो इस तरीके से। तो ये दोनों एक दूसरे में क्या हो जा रहे हैं, कन्वर्ट हो रहे हैं, और इस कन्वर्जन की वजह से आपको दो कार्बोकैटायंस मिल रहे हैं, एक पे तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे है, एक पे यहाँ पे, ये आपस में क्या हो जा रहा है, इस तरीके से बदलाव हो रहा है। तो अगर हम लोग इसका एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएं, जैसे कि आप सबको पता है ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं, इसका एक रेजोनेंस हाइब्रिड बनाए हम, तो रेजोनेंस हाइब्रिड भी बन सकता है। इसका मतलब कि ये रेजोनेंस हाइब्रिड जो है वो कुछ इस प्रकार से होगा, सी एच टू ठीक है, single bond C H single bond C H two, और ये जो डबल बॉन्ड है ये बीच बीच में क्या हो, इन दोनों के बीच में ट्रैवल हो रहा हो, और इस ट्रैवलेंस की वजह से इसके ऊपर स्लाइट पॉजिटिव चार्ज और इसके ऊपर स्लाइट पॉजिटिव चार्ज, ये क्या है हमारा रेजोनेंस हाइब्रिड। ठीक है, तो इस तरीके का रेजोनेंस हाइब्रिड जो है यहाँ पर बन सकता है। यानी अगर एलाइलिक कार्ब-, कार्बोकैटायंस को हम देखें तो हमको कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर मिल सकता है जहाँ पर इन दोनों कार्बन्स के ऊपर हमको क्या दिख रहा हो, पॉजिटिव चार्ज दिख रहा हो। ठीक है, आइए अब हम लोग एक इसकी, अ, एग्जाम्पल लेते हैं और उसमें समझने की कोशिश करते हैं कि Allylic Rearrangement क्या होता है। तो अगर जगह बदल जाए, जगह बदलना मतलब रीअरेंजमेंट ना, एक से दूसरे पे शिफ्ट हो जाए, तो अगर, अ, चाहे एसिडिक या, अ, आप जो है, अ, एल, अ, क्या नाम है बेसिक, कोई भी तरीके का आप यहाँ पर क-, कैटालिटिक रिएक्शन कराएंगे तो कार्बोकैटायन बनेगा बीच में। कैसे बनेगा, जैसे ही सी एस सी एल को यहाँ से बाहर निकालेगा ये अपने साथ लेकर के चला जाएगा, जैसे ही ये सी एल यहाँ से निकलेगी तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। ठीक है, इस कार्बन के ऊपर क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज। और जैसा मैंने बताया कि वापस से यहाँ पर रेजोनेंस से स्टेबलाइज है तो ये डबल बॉन्ड कहाँ शिफ्ट होगा, इन दोनों कार्बन के बीच में शिफ्ट कर दीजिए। यहाँ पे हाइड्रोजन था, यहाँ पे हाइड्रोजन था, अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि यहाँ पर का बॉन्ड जो है शिफ्ट हो गया क्या यहाँ पे, तो ये हो गया double bond C, C H three और एच। ठीक है, हम लोग example ले रहे हैं थ्री क्लोरो वन ब्यूटीन का। ठीक है, this is three chloro one butene, three chloro one butene. ठीक है, तो ये दो जो है एक दूसरे में कन्वर्ट होते हुए कार्बोकैटायंस बन रहे हैं। अगर कुछ नहीं है और वापस से हम इस Cl को इसके अंदर डाल दें तो आप देखेंगे यहाँ पे भी Cl डाल दीजिए, यहाँ पे भी क्या डाल दीजिए, Cl डाल दीजिए, तो रीअरेंजमेंट हो जाएगा। ये तो वही बनेगा जो पहले था, क्योंकि यहाँ पर आपने देखा कि यहाँ पर इस पे पॉजिटिव चार्ज तो Cl minus आएगा, इसके साथ जुड़ जाएगा, तो इस कार्बन पे Cl दे दिया, सी एच थ्री एच, ठीक है, और बाकी सब कुछ वैसे के वैसे। तो ये क्या बन गया, वही थ्री क्लोरो वन ब्यूटीन। ठीक है, और इसको देखिए तो अगर यहाँ पे आप Cl देंगे तो अब क्या बनेगा, एच एच, यहाँ पे आ गया Cl, ठीक है, और C double bond C, C H three H, और यहाँ पे एच था, सॉरी, यहाँ पे भी एच रहा और यहाँ पे भी क्या आ जाएगा, एच आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे भी एच। तो ये जो बना इसका नाम अगर आप रखेंगे तो अब इसका नाम क्या होगा, अब नंबरिंग इधर से होगी इधर से होगी, तो वन टू थ्री ये हो गया, सॉरी one two three four, four हो गया, it is four chloro one sorry two butene. ठीक है, तो जब इधर से चल रहा था, जब आपने ये वाले पे आपने जोड़ा तो वही बन गया, लेकिन ये कन्वर्ट हो सकता था क्योंकि रेजोनेंस स्टेबलाइज था, रेजोनेंस की वजह से ये कार्बोकैटायन जब बना तो वापस से जब Cl इसको मिला तो ये क्या बन गया, फोर क्लोरो टू ब्यूटीन। तो ये दो प्रोडक्ट बन गए, ये दोनों एक दूसरे में क्या हो सकते हैं, इंटर कन्वर्ट हो सकते हैं, इसीलिए ये दोनों एक दूसरे से क्या होंगे, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स के फॉर्म में बनते रहेंगे, एक दूसरे में बदलाव इनका होता रहेगा। अब अगर हम लोग रिएक्शन कराते हैं इस तरीके के किसी कंपाउंड के, ये तो हो गया आपस में मॉलिक्यूल के अंदर ही रेजोनेंस हो रहा है, उसकी वजह से ये दो चीज़ें पॉसिबल हैं। अगर हम इसकी रिएक्शन कराते हैं, जैसे कि हमने थ्री क्लोरो वन ब्यूटीन की रिएक्शन कराई, जिसको Allylic Rearrangement का एक example भी आप बोल सकते हो, with the help of this ethyl alcohol. तो इथाइल अल्कोहल के साथ जब हमने इसकी रिएक्शन कराएंगे तो क्या होगा, यहाँ से H plus निकलेगा और ये सी एल माइनस को अपने साथ ले लेगा तो एच सी एल निकल जाएगा। अब बीच में मैंने कहा दो कार्बोकैटायन बन रहे हैं, तो अगर एक कार्बोकैटायन बन रहा है जहाँ से यहीं से सी एल निकल रहा है इसलिए इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा, तो हमारा C two H five O जो ग्रुप है वो जो एल्कॉक्सी जो हमारा इथॉक्सी ग्रुप है वो इथॉक्सी ग्रुप यहाँ पे जुड़ जाए, जोड़ दीजिए। तो ये क्या था, C H two double bond C H और यहाँ पर सी एच था, सी एच थ्री था और इस पर अब क्या जुड़ गया, O C two H five आ गया, ठीक है। यहाँ से E two E T O H से O C two H five आ गया, प्लस एक और ग्रुप पर एक और बनेगा, एक और कम बनेगा जब ये बॉन्ड यहाँ ट्रांसफर हो जाए, ये यहाँ ट्रांसफर हो गया, अगर ये यहाँ ट्रांसफर हो जाएगा तो इसके ऊपर ये जो पूरा ग्रुप है ये कहाँ जुड़ेगा, यहाँ पे, और ये जब जुड़ेगा ये तो निकलने के बाद ही हो रहा है, तो ये तो ऐसे ही निकल गया था, तो ये अब यहाँ भी जुड़ सकता है, तो जोड़ दीजिए, इसको जोड़ देते हैं। अब यहाँ पे क्या है, सी एच टू और इस पर जुड़ गया ओ सी टू एच फाइव और बाकी सब कुछ वैसे के वैसे, यहाँ पे आ गया double bond C H C H three, ठीक है। तो ये जो बना, अब आप देख रहे हो कि यहाँ पर इथॉक्सी जो ग्रुप लगा हुआ है वो यहाँ पे इस कार्बन पे लगा हुआ है और यहाँ पे पहले कार्बन पे क्या लग गया, इथॉक्सी ग्रुप लग गया। तो इस तरीके के दो जो है प्रोडक्ट जो है वो पॉसिबल है या मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट जो है पॉसिबल है। अगर इसकी Mechanism की बात करें तो Allylic Rearrangement जो है वो एक न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के तरीके से काम कर रहा है। देख रहे हैं एक न्यूक्लियोफाइल आ रहा है, ठीक है, अटैक कर रहा है और इसको सब्स्टिट्यूट कर दे रहा है। तो न्यूक्लियोफिलिक क्या है, ये न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है। अब न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में भी ये दो तरीके से काम कर सकती है, एक तो एस एन वन Mechanism से काम कर सकती है, एक एस एन टू Mechanism से काम कर सकती है। आइए अब दोनों का एक एक example ले लेते हैं। जैसे अगर एस एन वन Mechanism से काम करेगी तो मान लेता हूँ ये था हमारा C H two double bond और C H single bond C C H three C L H, ठीक है, ये हमने एक ले लिया example. और इसका नाम अगर आप लिखना चाहते हैं तो वन टू थ्री एंड फोर, ठीक है, और पहले वन ब्यूटीन है ये, और यहाँ पर तीसरे नंबर पे सी एल लगा हुआ है तो थ्री क्लोरो वन ब्यूटीन। तो थ्री क्लोरो वन ब्यूटीन के साथ हम लोग इस रिएक्शन को अब करने जा रहे हैं। अब हमने यहाँ पर मान लेते हैं कि हमने O H minus N O H लिया था, इस एन ओ एच से क्या आएगा, ओ एच माइनस आएगा, ओ एच माइनस आएगा और एन ए क्या आएगा, इस सी एल को लेकर के चला जाएगा, एन ए सी एल बना देगा। O H will attack on this. तो यहाँ पर आपको दो, जैसे ही ये ओ एच अटैक करेगा ये सी एल को बाहर निकालेगा, एन ए जो एन ए सी एल के रूप में बाहर निकलेगा। अब न्यूक्लियोफाइल जो अटैक करेगा तो दो चीज़ें होंगी। पहला तो यहाँ पर कार्बोकैटायन बनेगा, एस एन वन रिएक्शन है तो दो स्टेप में पूरी होती है, तो पहले स्टेप में कार्बोकैटायन बनेगा, कैसे बनेगा, C H two double bond C H single bond C H C H three और यहाँ पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। ये रेजोनेंस से वापस से स्टेबलाइज होगा तो ये यहाँ ट्रांसफर होगा, ये क्या हो जाएगा, C H two plus charge यहाँ पे, single bond C H double bond C H C H three, ठीक है। तो दो तरीके के कार्बोकैटाइंस बनेंगे। ये कार्बोकैटाइंस में अब हमारा ओ एच जो है वो अटैक करेगा, सिंपल सी चीज़ है। सेकंड स्टेप में ओ एच माइनस यहाँ पे और ओ एच माइनस यहाँ पे, तो दो तरीके के प्रोडक्ट बन जाएंगे। ओ एच को यहाँ पे अटैक करवा दीजिए, यहाँ पे करा दीजिए, ये बनेगा C H two double bond C H C H C H three O H, ठीक है, और प्लस ये भी बनेगा C H two O H C H double bond C H C H three. तो ये दो तरीके के प्रोडक्ट जो है वो आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये जो चीज़ है इसमें आप इस तरीके से इसका नाम लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, इट इज़ वन टू थ्री फोर, क्योंकि ओ एच ग्रुप बड़ा ग्रुप है इसलिए नंबरिंग इधर से करेंगे, इसमें से वन टू थ्री एंड फोर। तो ये जो प्रोडक्ट बना इसका नाम क्या होगा, आ, इसका नाम होगा ब्यूट थ्री ब्यूटीन एंड यहाँ पे टू ऑल। अगर इसका नाम लिखना चाहें तो इसका नाम हो सकता है क्या, इस पे दूसरे नंबर पे आ जाएगा टू ब्यूटीन वन ऑल, ठीक है। तो दो तरीके के प्रोडक्ट जो है यहाँ पर बन रहे हैं, ठीक। अब एस एन वन मैकेनिज्म से तो ये हो गया, अगर एस एन वन मैकेनिज्म देखा तो आपने एस एन टू मैकेनिज्म में दो तरीके के प्रोडक्ट नहीं बनेंगे। एस एन टू मैकेनिज्म वो होती है जो कि एक साथ होगी। आइए इसी का example लेते हैं फिर से, C H two double bond C H C H C L C H three, ठीक है, फिर से हमने वही ले लिया। अब अगर ये एस एन टू मैकेनिज्म के थ्रू अगर जाएगी तो that O H will attack on simply this carbon, इस पर अटैक करेगा, और ये जो आपका डबल बॉन्ड है वो ट्रांसफर होगा कहाँ पे, इन दोनों के बीच में, और इस ट्रांसफर की वजह से ये जो सी एल है ये क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा, ठीक है। और इस तरीके के मैकेनिज्म क्या कहते हैं, एस एन टू मैकेनिज्म। और अगर आप ध्यान से देखें तो इसके बीच में क्या आएगा, ट्रांजिशन स्टेट आती है, यानी कि सी एच टू ये बॉन्ड जो है क्या हो रहा है, टूट रहा है, ठीक है, और यहाँ पे ये बॉन्ड क्या बन रहा है, बन रहा है सी एच के बीच में, और यहाँ पे सी एच थ्री है, ये बॉन्ड टूट रहा है और ये बॉन्ड क्या हो रहा है, ओ एच के साथ बन रहा है। इसको हम बोलते हैं ट्रांजिशन स्टेट, ठीक है। और इस ट्रांजिशन स्टेट के बाद जो आपका प्रोडक्ट है वो बन जाएगा, यानी कि यहाँ पे जोड़ दीजिए O H C H two single bond C H double bond C H C H three, तो ये जो प्रोडक्ट है वो आपका बनेगा। तो जब एस एन टू मैकेनिज्म होगी तो एक प्रोडक्ट बनेगा, और एस एन वन मैकेनिज्म होगी तो दो, क्योंकि अब रीअरेंजमेंट क्यों बोल रहे थे, क्योंकि जो डबल बॉन्ड है वो रीअरेंज हो रहा है। इसी तरीके से यहाँ पे भी देखिए डबल बॉन्ड यहाँ पे था, रीअरेंज होकर के प्रोडक्ट में कहाँ चला गया, यहाँ चला गया, तो इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं, रीअरेंजमेंट रिएक्शन कहते हैं, क्योंकि जो डबल बॉन्ड है उसकी शिफ्टिंग हो रही है, जो पाई इलेक्ट्रॉन है उसकी शिफ्टिंग हो रही है, या डीलोकलाइजेशन हो रहा है उसका। और ये इसलिए हो रहा है क्योंकि जो एलाइलिक कार्बोकैटायंस बन रहे हैं वो रेजोनेंस स्टेबलाइज हैं। चाहे आप एस एन वन मैकेनिज्म से कीजिए तब भी यहाँ पे रीअरेंजमेंट प्रोडक्ट बन रहा है, अगर आप जो है, अ, एस एन टू मैकेनिज्म से करेंगे तब भी आपको क्या मिलेगा, अ, रीअरेंजमेंट प्रोडक्ट मिलेगा। अगर हम ऊपर वाले प्रोडक्ट की बात करें तो यहाँ पे ये जो बना है इसको हम कहेंगे S N one product, S N one product, ठीक है। और इसी को अगर आप देखिए तो ये एस एन वन में भी बन रहा है और एस एन टू में भी बन रहा है, तो इसलिए इसको एस एन टू प्रोडक्ट बोलेंगे क्योंकि ये यहाँ पे एस एन टू प्रोडक्ट में भी इस तरीके से बन रहा है, ठीक। तो ये थी, आ, आपकी Allylic Rearrangement. इससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, मैं इसको आंसर करने की कोशिश करूंगा। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।